इसमें कोई दो राय नहीं है कि 2024 अब वर्स्ट ईयर साबित हुआ है aspirants के लिए। चाहे वो स्टेट लेवल पर पेपर लीक से स्टार्ट हुआ हो, आपने साल भर तैयारी करी, आरओ लीक हो गया, कांस्टेबल लीक हो गया, सेंट्रल लेवल पर नीट यूजी लीक हो गया, उसके बाद नेट नेट यूजीसी का कैंसिल हो गया, नीट पीजी पोस्टपोन हो गया और फाइनली किसने सोचा था कि ऐसा भी हादसा हो सकता है। जिम्मेदार चाहे जो कि पढ़ते पढ़ते किसी को अपनी जान गंवानी पड़ सकती है। लाइब्रेरी में बैठे बैठे आपको पता नहीं है कि आप इस लाइब्रेरी के बाहर आज जा पाओगे। मतलब when it comes to talking about it on a public platform or even in, in person, I lack words because कहीं ना कहीं ये हम सब के लिए पर्सनल लॉस है। कहीं ना कहीं हम सब वो सेम जर्नी जी रहे हैं और उन सब के सराउंडिंग में जो वो सारे लोग रहे होंगे, उन्होंने खुद अपने लिए जो सपने देखे होंगे। लाइक पर्सनली मैंने तीनों लोगों के बारे में पढ़ा और इस हादसे के बाद हर दिन बैक एंड पे तो मेरे ये चल ही रहा था। मॉर्निंग में मुझे लगता था यार जो हम कर रहे हैं क्या इसकी ज़रूरत भी है, मतलब क्यों पढ़ना है, क्यों तैयारी करनी है, क्या मतलब है यार, कुछ वैल्यू ही नहीं है ह्यूमन लाइफ की। और और जाने कितनी बातें शायद मुझे पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कहनी भी चाहिए कि नहीं कि क्या ये हमारे डेवलपिंग कंट्री का प्रॉब्लम है या क्या ये हमारे एडमिनिस्ट्रेशन का प्रॉब्लम है, गवर्नमेंट का प्रॉब्लम है, एमसीडी का प्रॉब्लम है, इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रॉब्लम है, करप्शन का प्रॉब्लम है, या प्रॉब्लम हम सब में है कि हम इसके लिए अवेयर इनफ नहीं है, आवाज़ नहीं उठा रहे हैं, या अगर हम आवाज़ जब उठा रहे हैं तो उस पर प्रॉपर एक्शन नहीं लिया जा रहा। ये सारी बातें हर रोज़ दिमाग में चल रही हैं, कभी ज़्यादा इंटेंसिटी से, कभी कम इंटेंसिटी से, पर चल रही हैं। फिर हर रोज़ नई नई हेडलाइन आ जा रही है कि हाँ अभी इन्होंने ये बोल दिया, इस पर इन्होंने ये बोल दिया, अभी इस पर ये हो गया, बट कहीं से कोई प्रॉपर एक्शन, कोई रे ऑफ होप नज़र नहीं आ रही थी। फाइनली Supreme Court ने एक वेलकमिंग स्टेप लिया है कि इस मैटर पे सुओ मोटो कॉग्निजेंस ले लिया है, जिसका मतलब है, I know most majority of us जानते होंगे, बट कि उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट और दिल्ली गवर्नमेंट से एक्सप्लेनेशन मांगा है कि हाँ आप अपने सेफ्टी नॉर्म्स बताइए अगर वहाँ पे नहीं है, क्योंकि यार जो भी अगर ORN एक बार होके आए ना, अगर आप नहीं होके आए हो तो मत जाना, पर अगर कभी होके आए हो तो आपको समझ आएगा कि वाकई सिचुएशन वहाँ बहुत ख़राब है। और सिर्फ वहीं क्यों, मुखर्जी नगर में भी ख़राब है, कोटा में भी ख़राब होगी डेफिनेटली, मैं कोटा कभी नहीं गई, बट शायद हर कोई बस हमारा students का या तो फ़ायदा ही उठाया जा रहा है या फिर हम लोग ही अपने लिए बोल नहीं पा रहे हैं। अब इस मैटर में मुझे ऐसा लगता था कि यार जैसे नीट वाला मैटर हुआ, अलख पांडे सर ने कितना बड़ा स्टेप लिया, लाइक वो एकदम खड़े रहे पूरे टाइम पे। और यहाँ पे हमारे सो कॉल्ड इंस्पिरेशनल टीचर्स जो हमेशा हर जगह अपना ज्ञान देते हुए नजर आ जाते हैं, मुझे लगा स्टार्टिंग में कि ठीक है हम हम लोग बहुत नाराज़ हैं, पता है हमारा मतलब है बहुत गुस्सा है, इसलिए जब भी हम नाराज़ होते हैं एज अ पब्लिक, जब बहुत मैंने उनके वीडियोस देखे नहीं थे कि ठीक है नाराज़गी हो जाएगी, होगी होगी यार उन्होंने कुछ बोला नहीं, फिर ऐसे उनके ना वीडियो सामने आए। मैं उस मीडिया हाउस की कदर करती हूँ जिसने उनसे सीधा बोला कि आप बिना लाग लपेट किए बताइए कि आप कहाँ थे। मुझे नहीं लगता कि अब कभी भी मेरी नज़र में उस, उनके लिए कोई रिस्पेक्ट आएगी। Yes I am saying it, I don't know even I should say it like this और not, because यार एम्पैथी एक वर्ड होता है एथिक्स में, it was missing on his face. मतलब वो कह रहे हैं कि मैं अपने गुरु जी के यहाँ चला गया and I am sorry sir, but मुझे नहीं लगता कि आपको आर्मी में कभी होना चाहिए, बिकॉज फिर तो आप बोलते कि यहाँ पे ये सब मैटर हो गया तो किसने जाके मेरे माँ बाप को बोल दिया कि तुम्हारे बेटे की कोचिंग में ऐसा हो गया तो उनकी तबीयत खराब हो गई। I assume like from the age group you belong and the kind of money you are having, I am sure कि उन, उनके लिए आपने प्रॉपर फैसिलिटीज़ रखी होंगी। तो क्या आर्मी में कोई बंदा रहेगा जिसके पास तो काफ़ी बेसिक फैसिलिटीज़ होती हैं, बस सैलरी आ रही होती है, वो बोले कि नहीं वॉर आ गया तो क्या हुआ, मैं पहले अपने माँ बाप को देखने जाऊँगा। और ठीक है, अपने माँ बाप को हर कोई देखने जाएगा। उसके बाद उन्होंने बोला कि अगर मैं छात्रों के बीच में उतर जाता, मेरे साथ कुछ हो जाता तो। यार जो लोग वहाँ खड़े थे, या तो उन्होंने वो आप बीती फेस करी थी, या उन्होंने बाहर से उन्होंने अपने दोस्तों को, अपने साथ पढ़ने वालों को खोया था, या उनके अंदर का जो सारा फ्रस्ट्रेशन था वो सब बाहर आ गया था। वो सारी चीज़ें याद आ गई थी जिसकी वजह से जैसे एक जो, अ, है उन्होंने बताया कि एक दो तीन दिन पहले उसके एक लड़की ने सुसाइड कर लिया था बिकॉज अचानक से एग्जाम डे पे रेंट बढ़ा दिया था हाउस ओनर ने। मैं मानती हूँ इस सिचुएशन में अब इस पॉइंट को ला करके इसका सोल्यूशन ढूंढना पॉसिबल नहीं है, बट यार डेथ तो उसकी भी हुई ना। और ऐसे में आप बिना मतलब एकदम इमोशनलेसली जैसे भी बोल दो, आप ये कह रहे हो कि ये 1942 का मोमेंट लग रहा है जिसमें कोई लीडरशिप ही नहीं है, तो डेफिनेटली मुझे, मुझे जो फील हुआ, मुझे, मुझे जो इतनी नाराज़गी हुई वो, अ, पर्टिकुलर उनका वीडियो देखने के बाद कि बचपन में मुझे याद है स्कूल में बहुत ही दुष्ट टाइप के टीचर्स हुआ करते थे, कुछ सबके स्कूल में होते थे, कुछ हमारे जैसे जो हमें अच्छा ज्ञान देते थे या हमारे फेवरेट टीचर्स हुआ करते थे। तो जब भी कुछ ऐसे ना, ये तो जनरली सारे स्कूल में पार्शियलिटी वगैरह हुई है या फिर कुछ बुरा हुआ है या कुछ और हो गया है, तो हम जनरली वो अपने फेवरेट वाले टीचर्स के पास जाते थे और या तो वो हमें कंसोल कर देते थे। कुछ ऐसे भी होते थे जो रिएक्शन नहीं देते थे या जो, अ, हमारे लिए कुछ हेल्प नहीं करते थे, बट हमें कंसोल कर देते थे। या तो, तो सर या तो आप कोई कॉन्डोलेंस वाली बात कर देते, या तो वो लोग हमारे लिए एक्शन लेते थे, क्योंकि हमें एक होप होती थी कि सर हमारे लिए स्टैंड लेंगे, सर हमें गाइडेंस देंगे, स्टैंड मतलब गाइडेंस दे देंगे, हमें लीडरशिप दे देंगे, हमारा support करेंगे, क्योंकि हम सब उसी, हम सब स्कूल से जब निकल के आए हैं वहाँ पे ये चीज़ें हमारे लिए हुई हैं। और मुझे वहीं से वो जो हमारे अंदर एक बच्चा है वो ये चीज़ फील करता है कि जब भी, अ, we want to take a stand, we want to take a step जहाँ पे बहुत रिक्वायरमेंट है, वी नीड अ पर्सन जो हमारे लिए खड़ा हो जाए। अब जैसे कि लोगों ने लगाया कि कुछ नहीं होगा तो तजुर्बा होगा, क्यों डरे ज़िंदगी में। भाई मैंने कभी नहीं बोला कुछ भी, अ, उनके बारे में। इनफैक्ट मैंने ओझा सर के बारे में भी कभी कुछ नहीं बोला। कलेक्टर साहिबा वाली किताब पढ़ी थी, उसमें हर जगह ओझा सर को बोझा सर मेंशन किया हुआ था कि उनके, अ, उसमें गए हम लोग वर्कशॉप में गए, ऑल्दो कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। मुझे लगा यार ऐसा क्यों मेंशन कर रहा है, ठीक ठाक तो बोलता है वो आदमी। ट्रस्ट मी, मैंने इसी साल की स्टार्टिंग में वो किताब पढ़ी है, मैंने कहा ठीक तो बोलता है यार आदमी कि अकेले रहो, राजा हमेशा अकेले रहता है, स्ट्रगल करता है, ये करता है, वो करता है। मैंने देखी है उनके कुछ कुछ वीडियोस, कुछ मुझे थोड़ी इंप्रैक्टिकल लगती थी, पर मुझे लगता था कि नहीं ठीक है, हर आदमी के अच्छे पॉइंट्स पे फोकस करते हैं और कुछ ना कुछ तो ये अच्छा बोल रहे हैं कि हाँ कर रहे हैं। ऑफलाइन कोचिंग को फैंटेसाइज करना वो सब बातें रहने देते हैं, बट हाँ मोटिवेट वाला भी चलो कर रहे हैं, एक्सटर्नल मोटिवेशन ही सही दे रहे हैं, जो भी कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं। बट ऐसे आदमी की ना मोरल एथिकल पब्लिक रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि जब ऐसा कुछ हो तो आप वो ना बोलो जो आप उस मीडिया हाउस के प्लेटफॉर्म पे बोल रहे हो।
कि गलती आप लोगों की। फिर मैंने उनका एक और वीडियो देखा, उसमें वो सडनली सजेस्ट करने लगे कि आप इतने जो है ये होना चाहिए, ये सब पहले क्यों नहीं बोला आपने? अगर आप इतनी ही, जैसे उन्होंने बोला ना उस वीडियो में कि देश का जब खराब समय आता है तो हमेशा सबसे पहले विद्वानों की, विद्वानों का अपमान होता है, और दिव्य कीर्ति सर इतने बड़े विद्वान हैं कि ऐसे प्रकांड विद्वान की अगर दस बातें भी aspirant सीख लें तो अपनी ज़िंदगी में कहीं पहुंच जाएं। मतलब मुझे मोर मोर मौसेरे भाई वाली फीलिंग आ रही थी। मैं पर्टिकुलरली इन्हीं की बात कर रही हूँ। कहीं से भी वो वीडियो मुझे एक बार बस उन्होंने बोला कि जो हुआ बहुत बुरा हुआ, उसके अलावा बाकी सारी बातों में वो आदमी ने, मतलब मुझे बस ये लगा कि there is the word empathy missing. And now अब की बात तो मैं इस आदमी के लिए मेरे मन में कोई रिस्पेक्ट नहीं बची भाई। ये इनसे जो भी नाराज़ है, जिस जितना भी नाराज़ है लोग वैलिड नाराज़ हैं, क्योंकि कैसे आप ऐसे माहौल में जो सवाल आपसे पूछा जा रहा है उसका गोल मटोल घुमा घुमा कर जवाब देने के साथ साथ जिनके साथ आपको खड़ा होना चाहिए, चलो बीच नहीं जाते, वीडियो से बात कर लेते अगर आपको डर लग रहा था तो कुछ तो कहते, कुछ ऐसा कहते कि लगता कि हाँ आप हमारी साइड हो, न कि आप बिजनेस की साइड हो। आप देखना वो वीडियो आपको मिल जाएगी। उसके बाद फिर बात करते हैं दिव्य कीर्ति सर की। भाई उन्हें पता नहीं हिंदी मीडियम वालों ने भगवान बनाया या इंग्लिश मीडियम वालों ने, बट मुझे लगता है कि जहाँ खोलो बस अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो तो, और अगर आपने यूट्यूब पे ऑन रखा है अपना हिस्ट्री, तो आपको हर तरफ कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा कि अब इन्होंने ये बता दिया, अब इन्होंने ये कह दिया। जैसे वो कहते हैं कि हमारी गवर्नमेंट क्यूट है, एक वीडियो में मैंने देखा था, और भाई आपके लिए सब बातें करना काफ़ी ईजी है शायद, पर ठीक है, let it be. उन्होंने एक वीडियो में कहा है कि मैं पूरे समाज से माफ़ी मांगता हूँ एंड वगैरह वगैरह वगैरह। उन्होंने ये भी कहा है कि मैं अब तक कुछ नहीं बोला क्योंकि मैं एक्सप्रेसिव नहीं हूँ, एक्सप्रेसिव नहीं हूँ मैं ऐसे मैटर्स में। ठीक है, आप एक्सप्रेसिव नहीं हैं, आप चार दिन बाद आके भी डिफेंसिव क्यों प्ले कर रहे हैं, आप आप रिस्पॉन्सिव रिएक्शनरी क्यों नहीं प्ले कर रहे हैं? उन्होंने सेम सेम मीडिया हाउस ने उनसे भी क्वेश्चन पूछा था, उन्होंने बोला है आप चाहे जिसको जिम्मेदार मान लीजिए, मैं किसी पर ये इल्ज़ाम नहीं थोपूंगा, जिम्मेदारी हम सब की है, which is partially true and politically correct. तो जिस टाइम पे you should be standing with the aspirants, वो लोग जो आपको हमेशा से आइडलाइज करते हैं, आप वहाँ पे एकदम वो डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स दे रहे हो इतने टाइम बाद। मुझे ये फील हुआ, this is my personal perspective, what do you feel you let me know. But यार मुझे तो यही लगा कि अब सचमुच हमें सॉल्यूशंस के बारे में सोचना चाहिए। जैसे ना बीइंग अ UPSC aspirant, हमारे चैनल पे बहुत बार ये कमेंट आता है कि आप बेंगलुरु क्यों रहते हो। ठीक है, I was living in Bengaluru, I am currently living at my home and I will again go to Bengaluru because of my job, but people go to Delhi, ये उनका कमेंट होता है कि लोग तो दिल्ली जाते हैं तैयारी करने के लिए। हमें इस माइंडसेट के बारे में सोचना चाहिए, सोचना पड़ेगा, क्योंकि जब तक कुछ इसका ढंग का रिजल्ट नहीं आएगा, और जो कि नहीं आएगा इतनी जल्दी, I am not getting pessimistic, I am just getting real. Supreme Court ने एक्शन लेना है और इस मैटर में जस्टिस मिल जाए। अभी के लिए करंट हमारी uh, क्या कहते हैं उसको यार, करंट रिक्वायरमेंट, करंट नीड जो भी है वो यही है। बट लाइब्रेरी वाले फीस कम कर दें, ओनर्स का दिमाग ठिकाने लग जाए। अभी एक ब्रोकर का वीडियो देखा मैंने, वो कह रहा है कि हम दस बारह घर घुमाते हैं और वो बिना हमें डिसीजन दिए चले जाते हैं, हमारा पेट्रोल लगता है।
एंड ट्रस्ट मी, मैं छः महीने दिल्ली रही थी और उसमें तीन ब्रोकर से विटनेस, और ग्यारह महीने हम सर्विस देते हैं। I don't know, जो भी ये सुन रहे होंगे उनको पता होगा कि वो लोग क्या करते हैं और कैसा करते हैं। पर ठीक है, पर्टिकुलरली ब्रोकर्स को क्यों टारगेट करना है, ओनर्स की हालत तो उन सबको पता होगी जो कभी भी दिल्ली में चार महीने भी जाके रह के आए हैं किसी भी रीज़न की वजह से। नेक्स्ट चीज़ जो लगी मुझे बुरी, एज ए सोसाइटी भी ना थोड़ा हम फेल हो गए हैं, थोड़ा नहीं काफ़ी ज़्यादा। जब ये इंसिडेंट हो रहा था, मैं लगातार कभी भी न्यूज़ देख रही थी, तो जो यूपी से जो डेथ हुई है ना, उसमें उसकी बच्चे की बॉडी नहीं मिल रही थी, मतलब दिखाई नहीं गई थी उसके अंकल को। उसके अंकल पहुंच गए थे and he was getting anxious. वो मीडिया उसको बता रहे थे कि क्या क्या हुआ, खुद को बहुत संभाले हुए थे और उनको देख के मुझे मुझे बहुत बुरा लग रहा था। सडनली उनकी आंखों में आंसू आ गया और कैमरे वाले ने ना एकदम कैमरा उनकी आंखों पे जूम कर दिया, बस उनकी आईज और नोज दिखाई दे रहा था। मुझे लग रहा था यार ये कौन सी रिपोर्टिंग कर रहे हो, तुम्हें इससे क्या मिल जाएगा, मतलब मतलब तुम्हें इससे मिलेगा क्या? I don't know about camera कि उसने अपनी तरफ से कैमरा भी आगे बढ़ाया या नहीं, कि उन्हें पता भी चल गया हो या बस जूम किया अपनी जगह से। बट यार क्या किसी को ये बात पता नहीं है कि कोई अपने घर का फैमिली मेम्बर खोएगा तो वो रो देगा? उसमें जूम करके दिखाने वाली क्या बात है यार, तुम जर्नलिज्म का कोर्स जाके वापस कर लो प्लीज़। मुझे बहुत बुरा लगा था वो चीज़। उसके बाद अगेन उसके घर पहुंच गए जब रिपोर्टिंग करने, घर वाले बैठे हैं, उसकी माँ बात नहीं कर पा रही है, उससे पूछ रहे हैं अब आपकी बेटी नहीं रही इस दुनिया में, कैसा लग रहा है आपको? What what kind of question is this? I really want to ask ये कैसा क्वेश्चन है यार, कोई किसी से पूछता है ऐसा क्वेश्चन? ऐसी सिचुएशंस में मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ या तो ग्राउंड रिपोर्टिंग करो मत, नेक्स्ट लेवल टॉर्चर मत करो फैमिली को। अगर करना ही है ग्राउंड रिपोर्टिंग तो यार ORN में जो बच्चे रह रहे हैं उनका घर दिखाओ। कुछ लोग दिखा रहे हैं ना कि हाँ वो कैसे रह रहे हैं, किस सिचुएशन में रह रहे हैं, उस लाइब्रेरी में जहाँ ये हादसा हुआ, बाकी कोचिंग्स में बेसमेंट का, लाइब्रेरी का, रेंट का, इन इशूज़ पे बात करो ना। हर चीज़ को बस व्यूज़ के लिए पॉलिटिसाइज कर देना कितना सही है। उस उतने पे ही नहीं रुका, उसके आगे वहीं बैठ कर कह रहा है कि जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे श्रेया के घर वाले बैठे हुए हैं और जाहिर सी बात है कि मिडिल क्लास फैमिली है, श्रेया के पापा एक दुकान चलाते हैं। I was like can't you talk these things outside the house? पता नहीं यार, पता नहीं क्या बोले। मतलब ये बात तो समझ आती है कि हाँ करंट फेज में, करंट लाइफ में हम सब अपनी अपनी जगह अपनी अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं, हम सर्वाइव कर रहे हैं, अपना अपना ही जर्नी, और बस सर्वाइवल ही लाइफ है। Seeing the administration, seeing the job opportunities, unemployment and climate change, multiple issues, but इन सब में कोई अपनी लाइफ बिना किसी मतलब बिना किसी रीज़न के लूज़ कर दे बैठे बैठे, हाउ अनफॉर्चुनेट इज़ दैट। इससे ज़्यादा कुछ बुरा हो ही नहीं सकता। मुझे ऐसे एक दिन ये थॉट आया था कि मैंने न्यूज़ में पढ़ा कि नवीन के पापा रिटायर्ड डीएसपी हैं। मुझे लगा कि यार अब से लेकर हमेशा तक उन लोगों को ये फीलिंग आएगी ना, ये थॉट आएगा कि यार इससे अच्छा तो केरला पीसीएस की तैयारी करवा ली होते, पीएचडी एमफिल तक ये प्रोफेसर बन गया होता, क्या ज़रूरत थी दिल्ली भेजने की, क्या ज़रूरत थी UPSC की तैयारी कराने की, और मैनी मोर थिंग्स। जब कोई अपनी लाइफ खुद एंड करता है तो हम लोगों को इतना बुरा लगता है कि यार nothing is bigger than your life, your life is the biggest thing you can cherish with. But जब जिसमें हमारा कंट्रोल ही ना हो, ऐसी कोई चीज़ हो जाए और हो जाने के बाद जो सराउंडिंग है वो इस तरीके से बियर करे कि उसका कुछ सॉल्यूशन हमें ना मिले, उस पर हमें एक्शन ना मिले, इमोशनली कितना डिवास्टेटिंग हो जाता है हमारे लिए।
ये बात यहीं ख़त्म नहीं होगी। Let's see Supreme Court से हमें क्या और बेटर न्यूज़ और बेटर एक्शन देखने को मिलता है, and let's hope for justice, let's hope for, for कि जल्दी से जल्दी जो भी इस पर एक्शन होना हो वो हो, ताकि जिन लोगों का, जो लोग वहाँ पे खड़े हैं इस सिचुएशन में स्टैंड लेके, उनका प्रेशियस टाइम, उनकी, उनका, उनका लाइफ सब कुछ सेव हो, सब बचे। I am seriously lacking words here and that's why I just want to end this here. आप जहाँ भी हो अपने आप को सुरक्षित रखो और अपना ध्यान रखो और याद रखो कि आप जो तैयारी कर रहे हो वो अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए कर रहे हो, तो आपके जो डिसीजंस होने चाहिए वो अपने आप में सबसे पहले सेफ होने चाहिए, बिकॉज आपकी सेफ्टी ही आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है, आपकी हेल्थ ही आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है, and everything is rest. Thank you and see you again.
Hey buddy, thank you for watching. In case you have not subscribed, we will meet again because life is a circle. जिसमें एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, फोड़ दो। Study hard, take care and be happy.